सदा वत्सले मातृभूमि हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं मद्रास हाईकोर्ट के एक ऑर्डर की। मद्रास हाईकोर्ट में एक अजीबोगरीब तरह का केस आया। ऑनरेबल कोर्ट ने उसमें एक स्टेटमेंट दिया और स्टेटमेंट अपने ही रजिस्ट्रार को स्टेटमेंट दिया और रजिस्ट्रार आया था चीफ जस्टिस के थ्रू, यानी कि चीफ जस्टिस की जो एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी थी उसने ऑब्जेक्शन लगाया। रजिस्ट्रार ने कोर्ट के अंदर फिर से पिटीशन डाली और कोर्ट ने ये स्टेटमेंट दिया, क्या हम जानूज हैं? क्या हाई कोर्ट जानूज है? अब जानू समझने की कोशिश करते हैं, मैं भारतीय भाषा में बोल रहा हूँ जानू, J A N U S, Janus. तो जानू शब्द अगर उसको कहेंगे अंग्रेजी में उसको जैनस कहते हैं, अमेरिकन इंग्लिश उसको जैन्यूस कहते हैं, और लैटिन का शब्द है ये, और इसका मतलब होता है ग्रीक में दो मुख वाला देवता, यानी कि क्या हाई कोर्ट के दो अलग-अलग मुख हैं? क्या हाई कोर्ट दो अलग-अलग तरीके से एक ही में मर्ज है? ये सवाल है। मामला था क्या, हुआ क्या कि एक केस ऑनरेबल कोर्ट में आया, एमबी एक्ट का था, मोटर व्हीकल एक्ट का। मोटर व्हीकल एक्ट में कोर्ट फीस को लेकर कोई विवाद हुआ। कोर्ट ने सरकार को लिखा कि भाई ये इस पर एमबी एक्ट में कोर्ट फीस को लेकर आप कोर्ट फीस तय करिए और इसका रेगुलेशन बनाइए, और जब तक आप ये तय नहीं करेंगे तब तक कोर्ट फीस एग्जेम्प्ट की जाती है। यानी कि जो एमबी एक्ट के तहत हाई कोर्ट पहुंचे हैं उनकी कोर्ट फीस अब यहां पर एग्जेम्प्ट की जाती है, उनको उनकी कोर्ट फीस नहीं लेनी है। ठीक है। इस मामले में जब हाई कोर्ट के सामने केस गया तो हाई कोर्ट ने ऑर्डर करते हुए चीफ जस्टिस को लिख दिया और कहा कि इसको सर्कुलेट कर दिया जाए, क्योंकि मैं आपको बता दूं हाई कोर्ट का कोई भी ऑर्डर आता है, कोई भी हाई कोर्ट का जज ऑर्डर करता है तो फिर वो चीफ जस्टिस को लिखता है। चीफ जस्टिस की एक एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी होती है। सरकार को कोई भी आदेश सर्कुलर के रूप में सर्कुलेट करने से पहले वो एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी उस पर एक वॉच करती है, उसको एक देखती है। देखने के बाद उसको लगता है कि भाई परफेक्ट है तो फिर वो उसको फॉरवर्ड करती है, और नहीं लगता तो उसको फॉरवर्ड नहीं करती है। तो सवाल ये था कि जब हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस की जो एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल है वो उसको क्वालिफाई कर देगी तो फिर वो सर्कुलर की तरह आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा, राज्य सरकार को कह दिया जाएगा, केंद्र को कहना है तो केंद्र को कह दिया जाएगा, और केंद्र और राज्य के ऊपर वो एक मैंडमस की रिट की तरह हो जाएगी। मैंडमस की रिट का मतलब है सरकार को आदेश दिया जाता है कि आप ये काम करिए, तब तक कोर्ट फीस एग्जेम्प्ट की जाती है। अब जब एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी के पास पहुंची चीफ जस्टिस के, तो उसने जब उसको रिव्यू किया तो रिव्यू करते समय उसने कहा कि भैया ये तो हमारी कोर्ट फीस ही रोक दी, अगर इस मामले को सरकार को सर्कुलेट किया जाएगा, ये आदेश दिया जाएगा, तो सरकार पता नहीं कब तक रिस्पॉन्ड करेगी, हो सकता है उसको साल दो साल लग जाए, हो सकता है उस पर कंटेम्प्ट लाना पड़े, और तब तक कोर्ट फीस का क्या होगा। तो रजिस्ट्रार को लगा भाई ये तो गलत हो गया। रजिस्ट्रार को एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल ने यह कहा कि ये गलत हो गया है, कोर्ट से फिर से कहो कि इस पर रिव्यू करते हैं। अब उन जज साहिबा के पास एक पीटी आशा नाम की जज साहिबा थी, मतलब ऑनरेबल जज थी, उनके पास रजिस्ट्रार जनरल ने कहा, केस बना high court of judicature at Madras represented by its registrar general versus Thirumalai. तो कोर्ट ने उनसे कहा, मतलब ऑनरेबल जस्टिस पीटी आशा ने उनसे कहा कि आप मुझे बताइए कि आप ये केस लेकर आए हो, क्या आप इस केस में एग्रीव्ड पार्टी थे, क्या आप इसमें पार्टी थे? अगर आप पार्टी नहीं थे तो आपका जुरिडिक्शन कैसे बनता है, मेरा जुरिडिक्शन कैसे बनता है? और क्या हाई कोर्ट दो फेसेस हैं? क्या कोर्ट के अंदर का जो जजमेंट हमने किया है जिसमें हमने जुडिशियल पावर का इस्तेमाल किया है, क्या एडमिनिस्ट्रेटिव पावर का इस्तेमाल करते हुए जुडिशियल पावर को अपास्त, जुडिशियल ऑर्डर को अपास्त किया जा सकता है? बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कोर्ट के पास दो तरह की पावर है, और यही आज भी मैं सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम सिस्टम है उसके लिए भी मैं लगातार यही कह रहा हूं। रूपा अशोक होरा वर्सेस अशोक होरा में जब क्यूरेटिव पिटीशन और अभी सुप्रीम कोर्ट ने ग्रांट की थी, तब भी उसने यही कहा था कि भाई जो जुडिशियल फंक्शन है, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन, जुडिशियल फंक्शन अलग अलग हैं, इसलिए क्यूरेटिव पिटीशन कैसे जा सकती है, वो उसका प्रोसीजर डेवलप किया था, सुप्रीम कोर्ट रूल्स में है। तो क्या है कि कोर्ट के पास एडमिनिस्ट्रेटिव पावर और जुडिशियल पावर, जुडिशियल पावर उसको कहते हैं जब कोई एडजुडिकेशन की बात आती है, कोई डिस्प्यूट की बात आती है, रेमेडी उसमें मिल सकती है, कोर्ट फीस उसमें जमा है, जुडिक्शन कोर्ट का लगता है। तो ऐसे मामलों में मेरिट पर जब कोई जजमेंट आता है तो हम ये कहते हैं कि जुडिशियल पावर का इस्तेमाल करते हुए कोर्ट ने एडजुडिकेट किया और ये जजमेंट अब बाइंडिंग हो गया। और एक बार जजमेंट के बाद कुछ थोड़े से विषय को छोड़कर, थोड़े से विषय मतलब जब कोई क्लरिकल मिस्टेक आ जाए उसको छोड़कर जजमेंट एक बार हो गया तो उसको वो छुआ भी नहीं जा सकता, अपीलिंग कोर्ट में जाएगा। तो यहां पर बात यह आई कि कोर्ट ने यह कहा कि आर्टिकल 215 में हमको लिमिटेड पावर है किसी भी जजमेंट को अमेंड करने की या एडिट करने की। आप मुझे बता दीजिए मैं जुडिशियल फंक्शन अप्लाई करते हुए इसमें एडमिनिस्ट्रेटिवली कैसे संशोधन कर सकती हूं। बात बिल्कुल महत्वपूर्ण थी। एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन कौन से होते हैं? एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन वो होते हैं कि जैसे कोर्ट में कोई कोई बात है, कोर्ट फीस का मामला आता है, एडमिनिस्ट्रेटिवली डील होता है। कोर्ट में तारीख लगती है, एडमिनिस्ट्रेटिवली डील होती है। कोर्ट कुछ परचेज करता है, एडमिनिस्ट्रेटिव डील होती है। कोर्ट रोस्टर लगाता है तो एडमिनिस्ट्रेटिव डील होती है। कोर्ट कोरम बनाता है, एडमिनिस्ट्रेटिवली डील डील होती है। कोर्ट के नीचे का जो सेक्शन है जहां पर हम फाइलिंग करते हैं वो सब एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन है कि भैया वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन ने नीचे से बनाते बनाते ऊपर भेजा, उसने कोर्ट फीस चेक कर ली, ऐसा कर लिया, वैसा कर लिया। लेकिन जुडिशियल फंक्शन वो है जिसमें एडजुडिकेशन होता है, जिसमें कानून की बारीकी का फैक्टों के साथ इस्तेमाल करते हुए हम उसकी मेरिट के आधार पर जजमेंट करते हैं और रिलीफ देते हैं।
यहाँ कोई रिलीफ की बात तो है नहीं। तो उन्होंने ये कहा कि मुझे ये बताओ कि थिरुमलाई जो उसका पिटिशनर है, जो जिसका केस है, वो तो यहाँ है नहीं, हाई कोर्ट पार्टी था नहीं, तो हाई कोर्ट केस किस आधार पर हमारे पास ले आया और हम किस आधार पर उसको सही कर सकते हैं? मेरे पास लिमिटेड जुरिडिक्शन है, मैं इसको नहीं कर सकती। चीफ जस्टिस ने भेजा था रजिस्ट्रार जनरल के थ्रू और चीफ जस्टिस को ऑनरेबल पीटी आशा ने जवाब दिया कि एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन के थ्रू हम जुडिशियल ऑर्डर को बदल नहीं सकते। इसका मतलब ये हो गया कि सिंगल जज का जो ऑर्डर है अब लेटर्स पेटे, पे, पेटेंट पिटीशन के थ्रू डबल बेंच में कम से कम जाए या फिर चीफ जस्टिस फुल बेंच बनाए तो इसको सुने। लेकिन सिंगल जज अपने ही ऑर्डर को कैसे एडमिनिस्ट्रेटिवली घर में बैठकर कर सकते हैं? हो तो सकता है, करते करते भी होंगे लोग शायद, क्योंकि रजिस्ट्रार ने कहा ऑर्डर तो अपने घर का ही था, अपनी ही जज साहब ने किया था, उसी कोर्ट में किया था, तो वो ऑर्डर पुराने वाला फेंक के फेंक देते, नया ऑर्डर कर देते और कहते नहीं ऐसा नहीं ऐसा ठीक है। लेकिन ऑनरेबल जस्टिस पीटी आशा ने judicial function versus administrative function को ध्यान में रखते हुए इस ऑर्डर को किया और मना कर दिया। मैं बताता हूं कि यही मामला कोलेजियम का है। कोलेजियम एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन में है। अभी आपने ऑनरेबल जस्टिस कोल का स्टेटमेंट सुना होगा जिसमें किरण रिजिजू साहब ने स्टेटमेंट दे दिया था, ऑनरेबल वाइस प्रेसिडेंट ने स्टेटमेंट दे दिया था, कोलेजियम की रिकमेंडेशंस को केंद्र सरकार ने फुलफिल नहीं किया था तो कोर्ट में एक पिटीशन चली गई थी, बेंगलोर के कुछ एडवोकेट्स चले गए थे। उस पिटीशन की सुनवाई करते समय ऑनरेबल जस्टिस कोल ने ये कहा कि भाई आप माने नहीं तो हम कंटेम्प्ट बनाएंगे। अब उस मामले में केंद्र सरकार ने जो लिस्ट यहां से गई थी चीफ जस्टिस के पास से, केंद्र सरकार ने उस लिस्ट को न मानते हुए 18 जजेस की अपनी लिस्ट दे दी, आप 18 लोगों की अपनी लिस्ट दे दी और कहा इस पर विचार करिए, तो कोलेजियम के पास भेज दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि कोलेजियम में जो चीज कंसीडर होनी चाहिए वो क्या एडमिनिस्ट्रेट, वो क्या जुडिशियली ट्रीट हो सकती है, यानी कि कोलेजियम को क्या आदेश दे सकता है सुप्रीम कोर्ट, और कोलेजियम कोई आदेश ऐसा कर सकती है जो कोर्ट के जो, जो, जो जुडिशनल मामला है जिसको जुडिशियल फंक्शन में है वो कोलेजियम उसको पास कर सकती है, क्योंकि कोलेजियम तो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन है, वो जुडिशियल फंक्शन तो है नहीं, वो अपॉइंटमेंट प्योर एग्जीक्यूटिव फंक्शन है। एग्जीक्यूटिव का मतलब एडमिनिस्ट्रेटिवली डील कर रहे हो, एडमिनिस्ट्रेटिवली जब डील कर रहे हो तो वो जुडिशियल फंक्शन चूंकि है नहीं, इसलिए कोर्ट के administrative function versus judicial function. इस बात को मैंने जब जिस समय एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड एसोसिएशन का केस आया था, ऑनरेबल जस्टिस खेहर ने जब ये स्टेटमेंट दिया था कि जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट, तब मैंने उस समय भी कहा था judiciary is independent for the judicial function only, not for the administrative function. Court का एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन में आप जज नहीं हैं, कोर्ट के एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन में केवल आप एक अधिकारी हैं जो अपने मातहत कोर्टों को मैनेज कर रहे हैं, वो मैनेजमेंट जुडिशियल फंक्शन नहीं हो सकता। और जुडिशियल फंक्शन जो नहीं है उसके लिए आप इंडिपेंडेंट नहीं हैं। आप केवल इंडिपेंडेंट उसके लिए हैं जो Judicial फंक्शन है, यानी कि Judicial फंक्शन प्ले करते समय कोई इंटरवेंशन नहीं होगा। आप एक स्वायत्त बॉडी हैं, आप एक इंडिपेंडेंट बॉडी हैं, उसमें सरकार का दखल नहीं हो सकता। सरकार का अगर दखल है तो सरकार आकर उस पर आर्गूमेंट करे, उस आर्गूमेंट के पास ऑनरेबल कोर्ट डिसाइड करेगा। लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन यानी कि कोलेजियम और अपॉइंटमेंट का मामला है, वो कोई Judicial फंक्शन नहीं है, इसलिए वो इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता। वो एग्जीक्यूटिव फंक्शन है जो कि सरकार का प्योर रोल है, और सरकार का रोल है, इसलिए आपने सरकार की पावर अपने हाथ में ले रखी, इसलिए सरकार बार-बार आपसे कह रही है कि ये आपका काम नहीं है, आपका काम जजमेंट करना है, सुनवाई करना है, आपका काम अपॉइंटमेंट करना नहीं है। ये बात आज ऑनरेबल जस्टिस पीटी आशा ने अपने ऑर्डर में सुनवाई करते समय चरितार्थ कर दी कि उन्होंने, मतलब एक, एक हाई कोर्ट के जज को इतनी सारी चीज़ों का पता है कि उन्होंने कहा कि administrative function versus judicial function, लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में इस समय भी क्लियर नहीं हो पा रहा कि Judicial फंक्शन के लिए इंडिपेंडेंट है कि एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन के लिए इंडिपेंडेंट है। लेकिन ऑनरेबल जस्टिस पीटी आशा की इस जजमेंट को हमें लगता है कि बड़े अच्छे से सभी को ध्यान देना चाहिए ताकि पता लगे कि आखिर कितनी गहराई है उनके इस ऑर्डर में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।